Hi guys, this is Mitali and welcome back to my channel guys. तो गाइस आज मैंने किया है वैलेंटाइन डे मेकअप लुक। इस मेकअप को हर एज वाले आराम से कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा मेकअप लुक होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को आगे देखिए और मेकअप कीजिए।
तो गाइज़ आज मैंने अपना स्किन केयर कंप्लीट कर लिया है और हम मेकअप से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का प्राइमर लिया हुआ है और प्राइमर ज़रूर लगा लिया करो गाइज़, इससे आपके जो पोर्स होते हैं वो फिल हो जाते हैं, आपको एक अच्छा सा बेस मिल जाता है, आपको प्रॉब्लम नहीं होती, आपका कोई भी फाउंडेशन जो होता है वो आपके पोर्स के अंदर नहीं जाता। तो अच्छी तरह से प्राइमर लगाने के बाद आप इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें और उसके बाद अपना फाउंडेशन लगाएं। दो मिनट हो चुके हैं गाइस और अब मैं यहाँ पे अपना NY Bae का फाउंडेशन यूज़ करूँगी। डॉट डॉट कर कर अच्छे से हम फाउंडेशन को लगाएंगे। अब हमने अपना यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर लिया है और उसकी हेल्प से अच्छी तरह से हम अपने फाउंडेशन को ब्लेंड करेंगे। यहाँ मैंने नेक्स्ट लिया है अपना कंसीलर और कंसीलर हम वहाँ लगाएंगे जहाँ हमें ज़रूरत है। हर जगह पूरे फेस पर आपको कंसीलर नहीं लगाना है गाइस, थोड़ा थोड़ा जहाँ आप हाई पॉइंट्स होते हैं वहाँ पे जहाँ भी आपको हाईलाइट करना हो अपने फेस को वहाँ लगाएं। तो हम लगाएंगे और अच्छी तरह इसे भी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड करेंगे। ब्लेंडर की हेल्प से अच्छी तरह से इसे ब्लेंड करने के बाद हम इसे सेट करेंगे और सेट करने के लिए हमने लिया है यहाँ पे लूज़ पाउडर। जहाँ हमने कंसीलर लगाया है वहाँ हम अच्छी तरह से उसे सेट कर देंगे ताकि कोई भी लाइंस नहीं नज़र आनी चाहिए आपके फेस पर। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ अपना ब्राउज़र और हम अपने फेस को थोड़ा सा पतला दिखाएंगे, एक डायमेंशन देंगे फेस को, एकदम वाइट वाइट सा हमारा फेस ना लगे, हमारे जो चिक्स हैं वो अलग नज़र आए, हमारे चिन डबल चिन जो होते हैं वो अलग ही नज़र आते हैं, तो इससे थोड़ा सा हाइड हो जाता है। हम अपनी थोड़ी सी चपटी जो नाक होती है या जो थोड़ी सी मोटी होती है उसे पतला दिखा सकते हैं, इसलिए आप इसे ध्यान से देखिए, आराम से ब्लेंडिंग कीजिए और अपने फेस को थोड़ा सा पतला दिखा सकते हैं इससे आराम से।
गाइस एक पतले ब्रश की हेल्प से आप अपनी नोज़, आप अपनी नाक को पतला दिखा सकते हैं, थोड़ा सा आप डायमेंशन दे सकते हैं। तो एक पतले ब्रश की हेल्प से आप इसे अच्छी तरह से कॉन्टोर करें। ब्लश के लिए गाइस यहाँ पे मैंने कोरल सा पीची कलर लिया हुआ है और इसे हम अच्छी तरह से अपना ब्लश लगाएंगे। हमेशा की तरह डायरेक्ट फेस पर ना लगाते हुए मैंने पहले अपने हाथों पर लगाया है ताकि बहुत ज़्यादा मेरे फेस पर ना लग जाए, नेचुरल सा लगे। तो इसीलिए आप हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लेकर लगाएं, एकदम ओवरडन कुछ भी नहीं करना है गाइस। जितना आप नेचुरल लगेंगे उतने ही आप अच्छे लगेंगे, ज़्यादा अच्छे लगेंगे। बहुत ज़्यादा हैवी मेकअप आप नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। नेक्स्ट यहाँ पे मैं ले रही हूँ हाइलाइटर और अपने फेस को अच्छी तरह से हाईलाइट करूँगी। सिल्वर हाइलाइटर का यूज़ कर रहे हैं गाइस हम। अपने नोज़ को हाईलाइट करेंगे, अपने चिक्स को हाईलाइट करेंगे। गाइस यहाँ मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है तो प्लीज़ आप उन आवाज़ों को थोड़ा सा इग्नोर करें। बीच बीच में आपको मेरा गला ख़राब है तो उसकी वजह से भी कुछ आवाज़ें ऐसे आ रही होंगी और मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी है तो सॉरी गाइस उसके लिए प्लीज़ आप उसे इग्नोर कीजिए। यहाँ हम अपनी आईब्रो फिल करेंगे, उसके लिए मैंने लिया हुआ है अपना पैलेट जिससे मैंने वैक्स निकाला है और सबसे पहले मैं वैक्स लगाती हूँ, उसके बाद ही मैं आईब्रो फिल करती हूँ। आप जो प्रोडक्ट से होता है हमारा उसे लगाने के बाद भी वैक्स का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं पहले यूज़ करती हूँ। यहाँ पे मैं एक थोड़ा सा डार्क और लाइट कलर को अच्छी तरह से अपने हाथों पे मिक्स करूँगी और उसके बाद फिर मैं उससे अपनी आईब्रो फिल करूँगी। आप चाहें तो आप अपनी आईब्रो के कलर के अकॉर्डिंग कोई भी कलर ले सकते हैं और लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स करती हूँ, बहुत ज़्यादा मुझे डार्क कलर पसंद नहीं आता है इसलिए मैं थोड़ा सा लाइट कलर मिक्स करती हूँ। उससे ना थोड़ा नेचुरल सा लगता है, आ, थोड़ा ओवर सा नहीं लगता है। अगर आप एकदम डायरेक्ट बहुत ज़्यादा डार्क डार्क लगा लोगे तो वो अलग ही लगेगा, इसलिए थोड़ा सा लाइट कलर रखा आ, रखना चाहिए आपको। यहाँ हम अपनी दोनों आईब्रो फिल कर लेंगे और फिर आगे का मेकअप स्टार्ट करेंगे।
गाइस यहाँ मैंने आईलेस कर्लर लिया हुआ है और मैं फेक लेसेस का यूज़ नहीं करती हूँ, इसीलिए मैं हमेशा पहले अपनी लेसेस को कर्ल कर लेती हूँ। आई मेकअप करने के लिए यहाँ पे मैंने अलग से किसी आई शेडो पैलेट का यूज़ नहीं किया है। अपने ब्लश पैलेट में से मैंने अपना ब्राउज़र लिया हुआ है और एक ब्रश की हेल्प से अच्छी तरह से मैं अपना क्रीज बिल्डअप करूँगी, अच्छी तरह से ब्लेंडिंग करूँगी। नेक्स्ट कलर यहाँ मैंने जो हमने ब्लश लगाया हुआ था एक पीची सा कलर वो लिया है। एक पतले ब्रश के हेल्प से हम अपने क्रीज की थोड़ा सा नीचे ब्लेंड करेंगे। इस तरह से ब्लेंडिंग करने के बाद हम नेक्स्ट कलर लेंगे यहाँ पे अपना हाइलाइटर, सिल्वर हाइलाइटर, जिसे मैं अपनी फुल लिड पर यूज़ करूँगी। अपनी उंगलियों की हेल्प से ही मैं इसे अच्छी तरह से प्लेस करूँगी और इसे ब्लेंड करूँगी। नेक्स्ट हम यहाँ पे अपना मस्कारा यूज़ करेंगे। आईलैशेस को हमने पहले ही कर्ल कर लिया था और अच्छी तरह से मस्कारा लगा लेंगे। मस्कारा हमेशा आराम से धीरे धीरे लगाएं गाइस, नहीं तो वो फैल जाता है और आंखों के आसपास लगने का हमेशा डर होता है। यहाँ हम अपने ब्राउ बोन को हाईलाइट करेंगे एंड इनर कॉर्नर भी हाईलाइट करेंगे गाइस। यहाँ मैं लिपस्टिक का यूज़ कर रही हूँ और आज मैं दो लिपस्टिक का यूज़ करूँगी गाइस। यहाँ पे मैंने एक जो पर्पल कलर का जो लिपस्टिक लिया हुआ है उसे मैं आउटलाइन की तरह यूज़ करने वाली हूँ, एक लाइनर की तरह यूज़ करूँगी और लास्ट में ये बहुत अच्छा इसका लुक निकल कर आएगा। तो देखिए आप किस तरह से मैंने इस लिपस्टिक का यूज़ किया है। यहाँ हमने इस लिपस्टिक को लगा लिया, आउटलाइन की तरह लगा लिया है। और नेक्स्ट जो हम कलर लेंगे वो एक न्यूड पिंक कलर है जिसे हम अपने लिप्स पे बीच में फिल करेंगे। मुझे ये लिपस्टिक जिस तरह से मैंने लगाया है ये मुझे बड़ा ही पसंद आया। अगर आपको भी इस तरह से लिपस्टिक लगाना पसंद है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए और कमेंट ज़रूर कीजिए गाइस कि आपको ये makeup look कैसा लगा, क्योंकि आप कमेंट करते हैं या लाइक करते हैं इससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन हाँ हमें अच्छा लगता है और अच्छे से काम करने का मन करता है और ज़्यादा अच्छा काम करने का मन करता है।
गाइस ये रहा मेरा फाइनल लुक।
गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। गाइस साइड में बेल बटन है, उसे भी प्रेस करो ताकि आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस ना करें। Bye guys.